Abhishek sir, ये बताइए एनसीईआरटी की जो अपनी बुक्स होती हैं उनका कितना रोल या वेटेज है अगर मैं CUET एग्ज़ाम के पर्सपेक्टिव से बात करूँ तो?
मैम मुझे लगता है कि आपका पूरा का पूरा CUET examination class twelfth NCERT books के ऊपर पूरा बेस्ड है और आपको अगर 50 क्वेश्चंस यहाँ पर पूछे जाने हैं तो 50 क्वेश्चंस में से मैं बहुत श्योरली यहाँ पर कह सकता हूँ कि 47 48 क्वेश्चंस जो है वो आपकी एनसीईआरटी से डायरेक्टली और इनडायरेक्टली यहाँ पर पूछे जाएंगे।
ओके। हम्म, हम्म। मतलब शायद ये आप, अ, 2022 और 23 के पेपर को देखते हुए बोल रहे होंगे?
यस, मतलब मेरा जो भी एनालिसिस है ये मैंने प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर और जो भी स्टूडेंट्स हैं उनके साथ इंटरेक्शन से जो भी पॉइंट्स यहाँ पर मिले उनके बेसिस पे मैं ये चीज़ कह पा रहा हूँ।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। ओके, मतलब एक, अ, बहुत पेक्यूलियर से सवाल आते हैं ह्यूमैनिटीज़ में, अ, मुझे बहुत काफ़ी इंटरेस्ट भी करते हैं, picture based questions, map based, cartoon based questions. तो इन क्वेश्चंस की क्या इंपॉर्टेंस है एंड आप क्या स्ट्रैटेजी बताना चाहेंगे स्टूडेंट्स को, इसको कैसे प्रिपेयर करें?
मैम जैसे आपने तीन चीज़ों के बारे में बताया, सबसे पहले हम पैसेज बेस्ड क्वेश्चंस या पिक्चर बेस्ड क्वेश्चंस की बात करते हैं।
हम्म। हम्म।
CUET एग्जामिनेशन में हिस्ट्री, पॉलिटिकल साइंस और जितने भी ह्यूमैनिटीज़ के सब्जेक्ट हैं उसमें से टेन क्वेश्चंस कॉम्प्रहेंशन के आने वाले हैं। अब उसमें या तो वो रीडिंग कॉम्प्रहेंशन वाला दे देंगे, लेकिन पिछले साल एग्जामिनेशन में ये देखा गया कि उन्होंने पिक्चर्स जो हैं वो यहाँ पर दे दी और
ओके। हम्म, हम्म। तो ये पिक्चर्स क्या डायरेक्टली एनसीईआरटी बुक से ही आती हैं सर?
मतलब ये सारी पिक्चर जो हैं वो आपके एनसीईआरटी से रिलेटेड होंगी।
होती है, ओके।
अगर मान लीजिए कि कोई एक इंपॉर्टेंट इवेंट हुआ है तो उस इवेंट की फ़ोटो हो सकती है या कोई कार्टून हो सकता है।
हम्म, हम्म।
अब उस कार्टून से रिलेटेड आपसे चार से पांच एमसीक्यूज जो हैं वो पूछे जा सकते हैं।
ओके।
फॉर एग्जांपल एक क्वेश्चन आया था, यूरोपियन यूनियन का फ्लैग दिया था और यूरोपियन यूनियन के फ्लैग से रिलेटेड पांच क्वेश्चन थे।
ओके। हम्म, हम्म।
तो अब उस फ्लैग से तो आप बहुत सारी चीज़ें इंटरप्रेट नहीं कर सकते हैं, लेकिन बैकग्राउंड इन्फॉर्मेशन अगर है तभी आप उन क्वेश्चन को आंसर कर सकते हैं।
अच्छा। बिल्कुल, बिल्कुल।
दूसरी चीज़ हम बात करेंगे मैप बेस्ड क्वेश्चंस की। Map based questions are very important because इसमें क्या होता है कि अभी तक एग्जामिनेशन का जो सैंपल पेपर है, जैसे मैं सबसे पहले सैंपल पेपर की बात करूंगा जो CUET ने रिलीज किया था, उसमें अर्ली हड़प्पन सेटलमेंट्स जो हैं चार, जिसमें यहाँ पर दम सादात के बारे में बात करेंगे, कोटदीजी के बारे में बात करेंगे, इन्हें ईस्ट से वेस्ट में अरेंज करने के लिए बोला गया था।
हम्म, हम्म।
तो वो चार लोकेशंस थी, उनको सबको ब्लर कर दिया था और आपको यहाँ पर आइडेंटिफाई करना था कि क्या उसका आंसर आएगा।
ओके। हम्म।
तो मुझे ऐसा लगता है कि picture based questions, source based questions, map based questions, cartoon based questions ये आपके एग्जामिनेशन में ज़रूर आएंगे, तो इन्हें बहुत अच्छे से प्रिपेयर करना ज़रूरी है।
ओके, और एक हम, अ, क्रोनोलॉजी की बात करें अगर, मतलब हमारे टाइम में भी वो ईयर्स याद ही नहीं होते थे, तो वो टाइमलाइंस को कैसे याद करना चाहिए, क्या अच्छा तरीका होना चाहिए बच्चों के लिए?
मैम एक इस चीज़ से पहले एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ मैं ये बताना चाहता हूँ कि जिसको क्रोनोलॉजी नहीं याद है, चाहे वो पॉलिटिकल साइंस हो चाहे वो हिस्ट्री हो, उसके हंड्रेड परसेंटाइल स्कोर नहीं आएगा, क्योंकि एग्जामिनेशन में तीन से चार क्वेश्चन, छः से सात क्वेश्चन जो हैं वो एग्जामिनेशन में क्रोनोलॉजी के ऊपर आते हैं।
हम्म।
तो क्रोनोलॉजी को याद करना ज़रूरी है।
अच्छा।
अब कई सारे लोग ये बोलते हैं कि एग्जामिनेशन के पाँच दिन पहले हम उसको याद कर लेंगे, तो पाँच दिन में इतने सारे पंद्रह चैप्टर, सोलह चैप्टर, एटीन चैप्टर आपको पॉलिटिकल साइंस में पढ़ने हैं, तो वो याद नहीं होंगे, तो उनका रेगुलर रिवीजन करना बहुत ज़रूरी है।
हम्म। हम्म।
तो इसीलिए जैसे पिछली बार एक क्वेश्चन आया था, कॉलोनियल सिटीज़ नाम का एक चैप्टर है हिस्ट्री में, उसमें दिया हुआ है, टाइमलाइन में जाओगे तो बोलेंगे कि जो कार्नवालिस कोड है उसको कब इनेक्ट किया गया, तो ये उसमें लिखा हुआ है।
ओके। हम्म।
अब उसकी कोई इन्फॉर्मेशन जो है वो बुक में नहीं प्रोवाइड करी गई, लेकिन वो ईयर पूछ लिया गया, तो इसलिए सभी चीज़ों को याद रखना है। मैं अपने स्टूडेंट्स को ये बोलता हूँ और सभी लोगों को ये सजेस्ट करता हूँ कि आप चैप्टर वाइज टाइमलाइन को जो है वो क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में अपने सेल्फ नोट्स में जो है वो प्रिपेयर कर लो कि कौन सा इवेंट कब हुआ, किस लिए वो पर्टिकुलर ईयर इंपॉर्टेंट है, और हफ्ते में दो दिन का टाइम निकाल लीजिए, सुबह शाम आप रिवाइज करिए, आप देखोगे कि पाँच से छः महीने में आपको सारे ईयर्स जो है वो याद हो जाएंगे।
हम्म। इस बात के आपसे मैं भी सहमत हूँ, पर आ, मतलब बच्चे आजकल मुझे लगता है कुछ शॉर्टकट अपनाने लगे हैं। आजकल बहुत सी बुक्स और ऑनलाइन और यूट्यूब और टेलीग्राम चैनल सब पे ही हैंड रिटन नोट्स कहीं ना कहीं मिल जाते हैं। तो आप ये बताओ कितना इम्पोर्टेंट है कि बच्चा खुद लिखे इन कंपैरिजन टू कि वो कहीं से लिखा हुआ मटेरियल को फोटोकॉपी कर ले और याद कर ले।
आ, इसमें एक चीज़ मैं मैम ये यहाँ पर ऐड करना चाहूँगा कि जो चीज़ें हम खुद लिखते हैं वो चीज़ें पढ़ना हमें अच्छी लगती हैं और उन चीज़ों को बहुत लंबे समय तक रिटेन करना भी हमारे लिए आसान हो जाता है।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल।
जैसे एक कोई इंडिविजुअल है, वो सीधे फैक्ट याद कर रहा है कि ये कब हुआ, ये कब हुआ, ये कब हुआ।
हम्म।
एक दूसरा कैंडिडेट है जो उसकी बैकग्राउंड इन्फॉर्मेशन के साथ उस पूरे के पूरे इवेंट को समझ रहा है कि गांधी जी 1915 में आए, 16 में बीएचयू के एंट्रेंस में गए, वो स्पीच दी, 17 में चंपारण सत्याग्रह स्टार्ट किया।
हम्म। हम्म।
आपको पूरे इवेंट जो है वो क्रोनोलॉजी में पता है। तो अगर आपने बेसिक अच्छे से पढ़ा हुआ है तो उन ईयर्स को अच्छी तरीके से रिटेन कर पाना लंबे समय तक वो बहुत ज़रूरी है।
अच्छा।
कई लोग शॉर्ट ट्रिक्स पढ़ते हैं, जैसे मैं भी अपने स्टूडेंट्स को बताता हूँ कि आसियान कंट्रीज़ के मेंबर कौन है, टीवी क्लिप ऑफ एमबीबीएस, है ना। तो ये याद करने का एक ट्रिक है, लेकिन शॉर्ट ट्रिक हमेशा शॉर्ट टाइम के लिए जो है वो आपके पास रहेगी, तो इसलिए ये टेक्निक हम यहाँ पर फॉलो कर सकते हैं।
<laughs> याद करने का तरीका है, बिल्कुल। याद रहती है, ठीक है। अ, मुझे लगता है कुछ केस स्टडी बेस्ड क्वेश्चंस भी आते हैं, मतलब बच्चों में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम देखी है मैंने case study questions based questions को लेकर। तो क्या एक्चुअली ये प्रॉब्लम है ह्यूमैनिटीज़ के सब्जेक्ट्स में?
मैम ये तो मैं ये कहूँगा कि ये चीज़ जो है ना वो उनके लक के ऊपर डिपेंड करती है कि आपका एग्जामिनेशन किस दिन है और आपका शिफ्ट कौन सा है।
अच्छा। अच्छा।
क्योंकि मैंने जो केस स्टडी बेस्ड क्वेश्चन देखे हैं उसमें दो वेराइटीज़ हैं। पहला तो रीडिंग कॉम्प्रहेंशन बना दो कि जो क्वेश्चन पूछे हैं वो सारे पैसेज में लिखे हुए हैं, केस में लिखा हुआ है, आप डायरेक्टली जो है उसको आंसर कर दो।
तो ये तो बहुत ईजी हो जाता होगा।
हाँ, तो ये अच्छी लक वालों का जो है वो, वो वाला हिसाब किताब हो गया।
हम्म, लक वाले।
अच्छा, दूसरे लोग ऐसे हैं कि वो केस स्टडी बेस्ड क्वेश्चन होगा, और क्वेश्चन जो है वो कुछ एकदम ही डिफरेंट है, है ना, मतलब आपने उसको
हाँ जी। मतलब उस केस से और क्वेश्चंस का कोई लेना देना नहीं है।
कोई रिलेशन नहीं है, है ना।
अच्छा,
मतलब ऐसे भी क्वेश्चन देखे मैंने प्रीवियस में कि केस कुछ भी चल रहा है और क्वेश्चन कुछ भी यहाँ पर पूछे गए।
आते हैं। हम्म। हम्म।
लेकिन अगेन मैं यही बोलूँगा कि एनसीईआरटी पर कमांड अगर है तो CUET के पूरे पेपर में आपकी कमांड है और आप सारे क्वेश्चंस यहाँ पर सॉल्व करके ले जाएंगे।
अच्छा, और अगर मैं एनसीईआरटी बुक्स की बात करूँ तो जनरली आई थिंक, अ, क्लास ट्वेल्थ में हिस्ट्री की देखा जाए तो एक बुक नहीं है, बुक वन बुक टू टाइप्स इस तरीके से है। तो कुछ ऐसा वेटेज है क्या आप, अ, कि बुक वन से इतना आएगा या बुक टू से इतना आएगा?
मैम ऐसा उन्होंने कोई फिक्स रेशियो जो है वो चैप्टर वाइज डिसाइड नहीं किया है कि हम किस चैप्टर से कितने क्वेश्चन पूछेंगे।
पर क्या ट्रेंड एनालिसिस देखते हुए कुछ, अ, हम बता सकते हैं क्या स्टूडेंट्स को?
मैम अगेन मैंने ये देखा है कि जैसे पॉलिटिकल साइंस हो गया, सोशियोलॉजी का पेपर हो गया, अलग-अलग शिफ्ट में अलग-अलग दिन पर ये पेपर यहाँ पर हो रहे हैं। किसी शिफ्ट में हो सकता है कि बुक वन के क्वेश्चन ज़्यादा आ जाएं, किसी शिफ्ट में बुक टू के क्वेश्चन ज़्यादा आ जाएं, लेकिन मैंने ऐसा नहीं देखा कि किसी भी चैप्टर से कोई क्वेश्चन ना पूछे गए हों, चाहे वो महात्मा गांधी का चैप्टर हो, चाहे पार्टीशन वाला चैप्टर हो, चाहे एंड ऑफ बाइपोलैरिटी वाला चैप्टर हो, चाहे डिलीटेड चैप्टर्स हैं जो पहले,
हम्म। हम्म। मतलब मीन स्टूडेंट ऐसा नहीं कर सकता कि कोई दो चैप्टर छोड़ के ही चला जाए, वो नहीं कर सकते अगर हंड्रेड परसेंटाइल लाना है तो।
हाँ मतलब अगर मतलब अगर बिल्कुल सही बात, मतलब मुझे ऐसा लगता है मैम कि अगर आपको मैंने बोला कि महात्मा गांधी वाला पढ़ लेना चैप्टर है ना, through the eyes of travellers वाला चैप्टर पढ़ लेना, आपके एग्जामिनेशन में उसी से क्वेश्चन आ गए तो फिर आपको ये लगेगा कि Abhishek Sir ने बताया था कि ये चैप्टर इंपॉर्टेंट है, इससे क्वेश्चन आ गया।
हाँ। हम्म। हम्म।
लेकिन कई लोगों ने तो पिछले साल ऐसा हुआ कि जो डिलीटेड चैप्टर है वो पढ़े ही नहीं, और मैंने उन डिलीटेड चैप्टर से करीब बारह से पंद्रह क्वेश्चन जो हैं वो एक शिफ्ट के क्वेश्चन पेपर में देखे हैं। तो आपको चैप्टर और जितने भी टॉपिक्स हैं वो सारे प्रिपेयर करना बहुत ज़रूरी है।
मतलब पढ़ने तो पड़ेंगे।
इसमें
मतलब एक आखिरी सवाल आपसे, मतलब, अ, बोर्ड एग्जाम्स पंद्रह फरवरी अराउंड से चालू हो रहे हैं, लगभग एक महीना हम दूर बैठे हैं एग्जाम से, और फिर CUET की प्रिपरेशन, अ, भी करनी है क्योंकि किसी किसी के बोर्ड्स एग्जाम शायद अप्रैल फर्स्ट वीक तक चल रहे हैं, तो टाइम कम, अ, बचेगा। तो क्या स्ट्रैटेजी होनी चाहिए बच्चों को, मतलब एक छोटा सा शॉर्ट क्रिस्प आंसर कि बच्चे को ऐसा करे, बच्चे को बहुत टेंशन है कि हम CUET पढ़ें कि बोर्ड्स पढ़ें, क्या होना चाहिए?
मैम अभी के लिए तो मैं ये रिकमेंड करूंगा कि आप अपने बोर्ड्स के ऊपर फोकस करें, बिकॉज अगर आप बोर्ड्स के ऊपर फोकस करेंगे तो आपका CUET ऑलरेडी प्रिपेयर होगा।
बिल्कुल,
बिकॉज CUET के लिए हमें केवल एमसीक्यूज यहाँ पर सॉल्व करने हैं। हिस्ट्री में इक्कीस एमसीक्यूज आएंगे बोर्ड में, पॉलिटिकल साइंस में बारह आएंगे, सोशियोलॉजी में सोलह एमसीक्यूज यहाँ पर आएंगे। तो साइमल्टेनियसली आपकी CUET की प्रिपरेशन चल रही है। अभी के टाइम पीरियड पर हम जो डिलीटेड चैप्टर्स हैं सीबीएसई के सिलेबस से उनको अवॉइड कर सकते हैं, बिकॉज इसके बाद हमारे पास टाइम रहेगा, हम उन डिलीटेड चैप्टर्स को अच्छे से कर सकते हैं।
तो पढ़ लेंगे तब।
तो मेरा रिकमेंडेशन यही रहेगा सभी को कि आप अपने बोर्ड्स के ऊपर, अपनी आंसर राइटिंग के ऊपर, अपने रिवीजन के ऊपर ज़्यादा फोकस करें। फिर CUET एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन, बिकॉज अगर आपने ये सब चीज़ें ऑलरेडी बहुत अच्छी तरीके से करी हैं तो बस आपको पॉलिशिंग की ज़रूरत है, और वो पॉलिशिंग अगर हो गई तो आप अपने CUET एग्जामिनेशन में भी अच्छा परफॉर्म करेंगे।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल। Thank you sir for all the students out here. I think humanities में Abhishek Sir ने आपको काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स का सोल्यूशन और रेजोल्यूशन आज दे दिया है। फिर भी आपकी कोई भी प्रॉब्लम्स हो कमेंट सेक्शन में कमेंट ज़रूर करिएगा। Thank you everyone.